नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक भारत की रक्षा विभाग से लेकर के एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ आ रही है। दरअसल न्यूज़ यह है कि भारत ने अपना एक सामरिक दृष्टि से देखा जाए तो एक बहुत ही बड़ा एक टनल का उद्घाटन किया है। यह टनल अरुणाचल प्रदेश में बनाया गया है। इसमें दो टनल हैं। टनल का मतलब इस सुरंग से बात कर रहा हूँ मैं। कहते हैं किसी भी देश के लिए जितने आधुनिक हथियार की ज़रूरत होती है, उतना ही अच्छा बॉर्डर पर उसके इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत होती है। अगर अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर होगा तो ही किसी लड़ाई को जीता जा सकता है। एक बार हथियार आपके पास थोड़े से कमज़ोर भी हो तो चल जाएगा, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा होना चाहिए जिससे कि आप समय पर सप्लाई कर सकें अपने किसी भी इक्विपमेंट की और अपनी सैनिकों को जल्दी से जल्दी अपनी सीमा पर पहुँचा सकें। यह बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है किसी भी युद्ध के लिए। तो ये हमारे जो सीमा है एल ए सी, ये अरुणाचल प्रदेश से और चीन से बिल्कुल लगी हुई है। अरुणाचल प्रदेश के पास ही ये तवांग जिला है एक, वहाँ पर ये एल ए सी को जोड़ता है ये टनल। इस टनल की ये खासियत है कि इसमें एक साथ दो टनल बनाई गई हैं। ये बाई टनल इसीलिए बोला गया है। इसमें दो टनल है, एक टनल की लंबाई करीब डेढ़ किलोमीटर की है और एक इसमें छोटी टनल है जो करीब एक किलोमीटर की टनल है। अब सैनिकों को यहाँ से भेजना हो और एल ए सी की तरफ तो उनका करीब 90 मिनट का समय बच जाएगा और 12 किलोमीटर की करीब डिस्टेंस कम हो जाएगी। दोस्तों, आप समझ सकते हैं कि कभी भी युद्ध की समय हो उसमें 90 मिनट का महत्व बहुत बड़ा होता है किसी भी देश के लिए, किसी भी सेना के लिए। कितनी भी एक्टिव सेना हो, अगर उसको 90 मिनट मिल जाते हैं किसी भी सेना को तो बहुत कुछ कर सकती है। दोस्तों, आपको बता दें कि ये जो टनल है ये 13,000 फीट की ऊंचाई पे है। ये वर्ल्ड की सबसे बड़ी टनल है, इससे बड़ी कोई बाई टनल बनी नहीं है इतनी ऊंचाई पर। आपको बता दें कि ये टन, इस टनल का जो, अ, शिलान्यास किया गया था, भूमि पूजन, वो 2019 के फरवरी मंथ में किया गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। और इसको टनल को 3 साल में कंप्लीट होना था, लेकिन ये हमारा दुर्भाग्य है कि बीच में कोरोना आ गया और इस टनल को काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया, लगभग 5 साल हो गए, ये अभी जाकर ये तैयार हो पाई है। अब ये समझ लीजिए कि ये इतनी मजबूत टनल है कि इस टनल से लगभग 3000 कार डेली निकलेंगी और 2000 ट्रक लगभग डेली निकलेंगे। और इसको जो बनाने का काम किया है ये बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने किया है, जो बी आर ओ है अपना। इन्होंने जो टेक्नोलॉजी इसमें यूज की है, new Australian tunnelling method use किया है, new Austria Austrian tunnelling method. इसमें 50 से ज़्यादा तो इंजीनियर लगे हुए हैं और 800 से ज़्यादा इसके क्रू मेंबर थे।
और इसको बनाने का जो खर्चा आया है ये करीब सवा आठ सौ करोड़ रुपए का आया है। अब समझते हैं कि इस टनल से हम क्या-क्या हथियार लेके जा सकते हैं और इससे क्या हम फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अपने यहाँ जैसे कि कुछ टन, टैंक्स हैं, जैसे T ninety, T seventy two Arjun tank है, इनको तो सेना ले यहाँ से नहीं ले जाएगी, लेकिन जो अपना एक टैंक है जोरावर टैंक, उसको यहाँ से ले जा सकते हैं। उसको ले जाने के लिए अनुमति अभी तो मिल गई है। अब आगे देखते हैं कि और क्या-क्या चीज़ें इसमें और ये इंक्लूड करते हैं। दोस्तों आपको बता दूं कि तवांग ज़िले में जहाँ पे ये टनल बनाई गई है, यहाँ का जो टेम्परेचर किसी टाइम पे माइनस ट्वेंटी तक हो जाता है, हो, हो जाता था। तो अभी इस ट-, ये टनल बन जाने से क्या है कि भारत की सेना किसी भी समय किसी भी मौसम में अब जा सकती है। पहले ये रास्ते ब्लॉक हो जाते थे जिससे जाना संभव नहीं होता था, तो उस वक्त बड़ी समस्या का सामना होता था, क्योंकि इसी ये वही एरिया है जब इससे थोड़ा सा और आगे स्टैंड ऑफ भारत का और चीन की सेना का हो चुका है आमना सामना, इससे बिल्कुल लगा ही हुआ भूटान है। अब ये समझ लीजिए कि भारत जितना ही ज़्यादा सीमा सीमा के पास अपना मजबूत हो जा, होता जाएगा, चीन की समस्याएं उतनी ज़्यादा बढ़ती चली जाएंगी। चीन, चीन को तकलीफ देखनी ही देखनी पड़ेगी आगे। अब इसमें देखना होगा कि चीन का इसमें रिएक्शन क्या आता है। वो ज़रूर उसका जो ग्लोबल टाइम्स है, न्यूज़पेपर जो उसका है, उसमें कुछ ना कुछ रिएक्शन आने वाला है। अब ये देखना बहुत ही दिलचस्प होगा कि वो बोलते क्या है। खैर हम तो अपनी सीमाओं की सुरक्षा करेंगे ही, हमें तो ऐसे ही आगे बढ़ते रहना है, क्योंकि हम जितने मजबूत होंगे सामने वाला तभी उतना रुकेगा, नहीं तो वो हमें खा जाएगा। अपने सर्वाइवल के लिए हमें खुद ही मेहनत करनी पड़ेगी, हमको बचाने कोई और नहीं आएगा, हमें खुद अपनी मदद खुद से करनी होगी। हमें अपना पैसा लगाना पड़ेगा, अपनी टेक्नोलॉजी लगानी पड़ेगी और हमें अपने से ही मेहनत करनी पड़ेगी। और हमें गर्व है कि हम भारतीय उस काम को करने में सक्षम हैं। एक बार फिर से बी आर ओ को बहुत बहुत बधाई।